इतियास को कभी भूलना नहीं चाहिए हम लोग जहां पहुंचे हैं क्योंकि हमारे पूरवच ने जो कठनाईयों का सामना किया है तो इतियास को हम भूल नहीं सकते लेकिन हम इतियास को बना सकते कर दो पहले बार तो जूट बोलकर फीजी लाया गया था इनको यह बताया गया था कि इसी पास में ही है शिर्दो घंटे की ही रास्ते वो पोच जाएंगे पर जब उनको ऐसा लगा कि जो पानी का जो एक जो चेंज हो रहा है उनको यह पता लगा कि वो कहीं दूर जा रहे हैं कि उनको उनको जब सवाग किया तो काफिर उनको हमारा किया